जय हिंद फ्रेंड्स। आज हम लोग जो 10th क्लास की सीरीज हमारी चल रही थी उसके अगले टॉपिक की ओर बढ़ेंगे। ट्रिग्नोमेट्रिक हमारी चल रही थी, ट्रिग्नोमेट्रिक में हम लास्ट एक्सरसाइज कर रहे थे, तो कुछ क्वेश्चंस हमने कर लिए थे, आज हम उसके आगे देखते हैं। सबसे पहले एक एग्जाम्पल छूट गया था, वो देख लेते हैं, उसके बाद फिर स्टार्ट करते हैं। एक ये था एग्जाम्पल नंबर 12, ये आपका छूट गया था। क्वेश्चन नंबर टू ट्वेल्व क्या कह रहा है, sec square theta is equal to one plus tan square theta. इस यूज, इसका यूज करके हमें क्या प्रूफ करना है, sine theta minus cos theta plus one divided by sine theta plus cos theta minus one is equal to one upon sec theta minus tan theta. ठीक, लेफ्ट साइड से हम स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो ये क्या लिखा है, sine theta minus cos theta plus one divided by sine theta plus cos theta minus one. Right side में हमें क्या लेना है, सेक और टेन। तो जब सेक और टेन लाना है तो हम क्या कर देते हैं, इस पूरे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को कॉस थीटा से डिवाइड कर देते हैं। तो लिखिए divide numerator and denominator by cos theta. Hindi में क्या लिखेंगे कि अंश और हर को कॉस थीटा से भाग देने पर, तो क्या हो जाएगा, sine theta divided by cos theta minus one plus one by cos theta. Similarly ये क्या हो जाएगा, sine theta divided by cos theta. ठीक है, हमने इसको लिख दिया, साइन थी कॉस थीटा से डिवाइड कर दिया। अब क्या करना है, ये हो जाएगा टेन थीटा, तो tan theta plus sec theta minus one divided by ये क्या आ गया, tan theta minus sec theta plus one. अब राइट साइड में देखिए, राइट साइड में क्या लिखा है, sec theta minus tan theta. यहां पर कहीं है ऐसा नहीं है, तो क्या कर दीजिए, इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में। तो इसमें क्या लिखेंगे next, कि मल्टीप्लाई न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर, अंश और हर को किससे करना है, वहां पर क्या लिखा था, tan theta minus sec theta या sec theta minus tan theta, sec theta minus tan theta लिखा है, तो यहां पर कर दीजिए sec theta minus tan theta से मल्टीप्लाई करने पर, तो ये क्या हो जाएगा, tan theta plus sec theta minus one divided by one minus sec theta minus tan theta into sec theta minus tan theta और divided by sec theta minus tan theta. ठीक, हमें राइट साइड में यही चाहिए तो हम इसको एज इट इज रखते हैं, इसको आप मल्टीप्लाई मत कीजिएगा, ऊपर वाले को मल्टीप्लाई करते हैं, मल्टीप्लाई करके देखते हैं क्या ये बन जाता है, अगर ये बन जाता है तो कैंसिल हो जाएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, मल्टीप्लाई कीजिए इसको इससे, ये लिखा है sec theta minus tan theta और ये लिखा है sec theta, sec theta plus tan theta और ये लिखा है sec theta minus tan theta. इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, a plus b a minus b, a square minus b square. ठीक, यहां से तो ये हो गया, इसको मल्टीप्लाई कीजिए sec theta minus tan theta divided by one minus sec theta minus tan theta into sec theta minus tan theta. ये आइडेंटिटी क्या होती है, sec square theta is equal to one plus tan square theta. तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, वन। तो क्या हो जाएगा, one minus sec theta minus tan theta divided by one minus sec theta minus tan theta into sec theta minus tan theta. ये और ये कैंसिल टोटल, तो आपका क्या बचा, ये हुआ one upon sec theta minus tan theta, और यही है आपका क्या, राइट हैंड साइड, मतलब आपका प्रूफ हो गया। ठीक, कहीं कोई दिक्कत हो तो पूछ लीजिए। सिर्फ और सिर्फ हमें ये ध्यान रखना है कि अगर सेक टेन में दिया है तो इसको भी सेक और टेन में ले जाइए। सेक और टेन में तभी आएगा जब आप कॉस थीटा से डिवाइड करेंगे। फिर उसके बाद क्या कीजिए, आप देखिए कि यहाँ पर क्या लिखा है, sec theta minus tan theta, उससे आप क्या कर लीजिए, ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई कर दीजिए, सब कुछ कैंसिल होकर के यही बचेगा। ठीक है, तो ऐसे ही आपको क्वेश्चन को अप्रोच करना है। चलिए, कहाँ तक हो गया था, फोर्थ, फोर्थ हो गया था, थर्ड हो गया था, थर्ड हो गया था। अब हमें क्या करना है, फोर्थ करना है। फोर्थ का फोर्थ नंबर, फोर्थ का फोर्थ नंबर क्या कहता है कि one plus sec A divided by sec A is equal to sine square A divided by one minus cos A. ठीक, देखने से लग रहा है कि इसको राइट हैंड साइड से सॉल्व कीजिए। ऐसा क्यों किए? क्योंकि साइन स्क्वायर नहीं होना चाहिए, यहाँ पर सेक तभी आएगा जब यहाँ पर टोटल कॉस हो। तो यहाँ पर राइट हैंड साइड से सॉल्व कीजिए, sine square A divided by one minus cos A. Sine square A को क्या लिख सकते हैं, one minus cos square A, तो वन माइनस कॉस ए। ऊपर क्या लिखा है, A square minus B square, तो इसको लिख दीजिए ए माइनस बी और ए प्लस बी। लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। वन माइनस कॉस ए और one minus cos A cancel, क्या बचा, one plus cos A. Cos A को क्या लिख सकते हैं, वन बाई सेक ए, तो ये क्या हो जाएगा, one plus sec A divided by sec A. और यही प्रूफ करना था। ये क्या है, लेफ्ट हैंड साइड। ठीक, प्रूफ हो गया। ठीक है, चीजें तभी आसान है जब आपको फार्मूले पता हैं, और इसमें सिलेक्टेड फार्मूले हैं, केवल छः आपके रेशियो हैं और उन्हीं छः के साथ आपको प्ले करना है। ठीक, चलिए fifth number question. Fifth number question क्या कहता है कि ये सर्वसमिका का यूज करके हमें ये प्रूफ करना है। अभी हमने एग्जाम्पल आपको सॉल्व कराया था, ठीक वैसे ही इसको सॉल्व कर लीजिए। वी कौन सी आइडेंटिटी यूज करना है, cosec square A is equal to one plus cot square A.
लेफ्ट साइड में क्या प्रूफ करना है पहले ये लिख लेते हैं, cos A minus sine A plus one divided by cos A plus sine A minus one is equal to cosec A plus cot A. Cosec और कॉट में लाना है तो सबसे पहले इसको साइन ए से डिवाइड कर दीजिए। तो लेफ्ट हैंड साइड लिख लीजिए cos A minus sine A plus one divided by cos A plus sine A minus one. क्या कर दीजिए, divide numerator and denominator by sine A. Sine A क्यों किए, क्योंकि कॉस बाई साइन क्या होता है कॉट, और वन बाई साइन कॉसेक। तो कर दीजिए cos A by sine A minus sine A divided by sine A one, और ये हो जाएगा one upon sine A divided by, यहाँ पर ये डिवीजन इक्वल के सामने लगाइए, यहाँ पर क्या हो जाएगा cos A divided by sine A plus one, और ये हो जाएगा वन अपान साइन ए। ये क्या आ गया, cot A plus cosec A minus one divided by cot A minus cosec A plus one. हमें क्या लाना है, cosec A plus cot A, cosec A plus cot A ये लाना है बस खाली। तो क्या कर दीजिए, इसी से मल्टीप्लाई कर दीजिए ऊपर और नीचे। तो यहाँ पर लिख लीजिए cosec A plus cot A से अंश एंड हर में गुणा करने पर मल्टीप्लाई कर दीजिए। मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, cot A plus cosec A minus one into cosec A plus cot A divided by cot A minus cosec A plus one into cot A plus cosec A. हमें यही लाना है न्यूमरेटर में, राइट साइड में, तो हम इसको ओपन नहीं करेंगे, इसको एज इट इज रखेंगे न्यूमरेटर को, डिनोमिनेटर को क्या कर दीजिए, एक्सपेंड कर दीजिए।
Cot A plus cosec A minus one into cosec A plus cot A divided by, इसको ओपन कीजिए, a plus b a minus b, जब इसको करेंगे तो क्या हो जाएगा, cot square A minus cosec square A plus cot A plus cosec A. Identity देखिए क्या लिखा है, cosec square A is equal to one plus cot square A. इसका क्या मतलब है कि कॉट वन उधर जाएगा और कॉसेक स्क्वायर ए इधर आएगा, तो cot square A minus cosec square A, cot square A minus cosec square A, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, माइनस वन। रख दीजिए, जब वैल्यू रखेंगे तो क्या मिलेगा, cot A plus cosec A minus one into cosec A plus cot A divided by, ये हो जाएगा cot A plus cosec A minus one, ये और ये कैंसिल, तो वही मिलेगा जो आपके राइट साइड में लिखा है, equal right hand side. Proof हो गया, कहीं कोई दिक्कत हो तो बताइए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, under root one plus sine A divided by one minus sine A is equal to क्या दिया है, sec A plus tan A. ठीक, क्या कीजिए इसको करने के लिए सबसे पहले वन प्लस साइन ए से मल्टीप्लाई कर दीजिए, न्यूमरेटर में भी डिनोमिनेटर में में भी, और अंडर रूट के अंदर लेफ्ट साइड में। हमने ऐसा क्यों किया वो मैं आपको बताए दे रहा हूं। ऐसा इस वजह से किया क्योंकि ये क्या बन जाएगा, स्क्वायर, होल स्क्वायर, और ये क्या बन जाएगा, A square minus B square. तो जब दोनों तरफ स्क्वायर आ जाएंगे तो ये रूट क्या हट हो जाएगा, हट जाएगा, इस वजह से ऐसा किए। तो वो A plus B, A plus B, A square plus ये हो जाएगा वन प्लस साइन ए का whole square divided by a minus b a plus b, a square minus b square. ये क्या हो गया, वन प्लस साइन ए का whole square divided by one a one minus sine square A क्या हो जाएगा, कॉस स्क्वायर ए। ठीक, बात समझ में आ गई। अब क्या हुआ, रूट हट जाएगा तो क्या बचेगा, one plus sine A divided by cos A. अलग अलग कर लीजिए, one by cos A plus sine A by cos A. ये क्या लिखा है, सेक ए, और ये क्या लिखा है, tan A is equal to right hand side. Proof हो गया। कहीं कोई दिक्कत हो तो बताइए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। चीजें बहुत ही आसान हैं, लेकिन तभी जब आपको फार्मूला याद हो। Sine theta minus two sine cube theta divided by two cos cube theta minus cos theta is equal to tan theta. बहुत बढ़िया। साइन थीटा ऊपर से कॉमन ले लीजिए लेफ्ट साइड में, साइन थीटा कॉमन लेंगे तो क्या मिलेगा, one minus two sine square theta, और कॉस थीटा ऊपर से कॉमन, नीचे से कॉमन लेंगे तो क्या मिलेगा, two cos square theta minus one. ठीक, अब क्या हुआ, साइन थीटा, ये चलिए साइन बाई कॉस ये तो हो जाएगा टेन, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा टेन, टेन थीटा इंटू इस वन को क्या लिख सकते हैं, sine square theta plus cos square theta minus two sine square theta. Similarly इस वन को भी यही लिख दीजिए, two cos square theta minus sine square theta minus cos square theta. ये क्या हो जाएगा, Sine square theta minus two sine square theta, ये लिखा जाएगा cos square theta minus sine square theta. और यहाँ पर ये क्या लिखा जाएगा, ये भी लिखा जाएगा cos square theta minus sine square theta. In two में क्या है, टेन थीटा। ये और ये वन हो जाएँगे, तो क्या लिखा है, वही लिखा है जो राइट हैंड साइड में प्रूफ करना। ठीक, ऐसा मैंने क्यों किया, क्योंकि अगर यहाँ पर टेन थीटा लाना है तो ये दोनों कैंसिल होंगे, और कैंसिल करने का एक ही तरीका है कि इस वन के साथ क्या करना है, कुछ ना कुछ अप्लाई करना है। अब यहाँ पर साइन है तो वन का वही फार्मूला अप्लाई करेंगे जो साइन और कास के बीच में आता है, इस वजह से हमने वन की जगह ये रखा। ठीक, ये आपको धीरे धीरे चीज़ें अभ्यास से आती जाएँगी। चलिए next question, eighth number. Eighth number क्या कह रहा है, sine A plus cosec A का square plus cos A plus sec A का स्क्वायर इज इक्वल टू क्या दिया है, seven plus tan square A plus cot square A. अच्छा, इसको क्या करते हैं, पहले लेफ्ट साइड देखते हैं। ठीक, चलिए लेफ्ट साइड देखेंगे तो क्या आ जाएगा, स्क्वायर कीजिए, sine square A plus cosec square A plus two sine A cosec A plus, इसको ओपन कीजिए, cos square A plus sec square A plus two cos A sec A. Sine square A और प्लस कॉस स्क्वायर ए क्या बन जाएँगे, वन प्लस, ये लिखा है कॉसेक स्क्वायर ए, ये लिखा है सेक स्क्वायर ए। साइन ए और कॉसेक ए एक दूसरे के अपोजिट होते हैं, तो कॉसेक ए को क्या लिख देंगे, टू साइन ए, और कॉसेक ए को लिख देंगे वन बाई साइन ए, तो ये और ये कैंसिल, प्लस इसी तरह इसको लिख देंगे टू कॉस ए और वन अपान कॉस ए, तो ये और ये कैंसिल। तो ये क्या हुआ, two plus two four, four plus one five, तो five is equal to five plus cosec square और सेक स्क्वायर में cosec square is equal to क्या होता है, वन प्लस कॉट स्क्वायर है, और सेक स्क्वायर क्या होता है, वन प्लस टेन स्क्वायर है। ये दिमाग हमारा कैसे काम किया, क्योंकि यहाँ पर क्या देना है, टेन और कॉट में आंसर, तो इसको किसमें बदल लीजिए, कॉट में, और इसको किसमें बदल लीजिए, टेन में। तो five plus one plus one कितना हुआ, seven plus tan square A plus cot square A.
ये वही लिखा है जो हमारे राइट साइड में। अगर ये ऐसे ना आता फिर हम इसको दोनों पक्ष अलग अलग, लेफ्ट साइड अलग सॉल्व करते, राइट साइड अलग, और एक बिंदु पर जाकर के दोनों की वैल्यू क्या आ जाती, सेम आ जाती। ठीक, चलिए लास्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन नहीं है, पहले नाइन्थ क्वेश्चन है। Question number nine, question number nine क्या कह रहा है? Cosec A minus sine A into sec A minus cosec A minus cos A is equal to है one plus tan A plus cot A. अगर मैं साइन और कॉस में निकालूं तो जरा इसको निकालते हैं, तो वन अपान ये हो जाएगा sine A by cos A और ये हो जाएगा cos A by sine A. जरा इसका डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर का मल्टीप्लाई, क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए तो ऊपर पहुंच जाएगा साइन ए कॉस ए और नीचे हो जाएगा sine square A plus cos square A. मतलब इसकी वैल्यू आनी चाहिए साइन ए कॉस ए के इक्वल। इसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू तो लेफ्ट साइड, ये तो हुआ right side, right hand side ये था। लेफ्ट साइड में देखते हैं कॉसेक ए को क्या लिख दीजिए, साइन ए, और सेक ए को लिख दीजिए कॉस ए, लिख सकते हैं बिल्कुल। मल्टीप्लाई कर दीजिए एलसीएम लेकर के, तो one minus sine square A divided by sine A into one minus cos square A divided by cos A. One minus sine square A कितना होता है, कितना होता है कॉस स्क्वायर ए, और one minus cos square A कितना होता है sine square A, divided by क्या लिखा है sine A cos A. Cos A इस स्क्वायर से कट गया, साइन ए इस स्क्वायर से कट गया, तो बचा कितना sine A cos A. Sine A cos A ही हमें निकालना था, मतलब left hand side is equal to क्या है, राइट हैंड साइड। ठीक, कहीं कोई दिक्कत हो तो आप पूछ सकते हैं, अदरवाइज आगे बढ़ते हैं। आगे क्या है, लास्ट क्वेश्चन है हमारा, क्वेश्चन नंबर टेन। क्या कह रहा है, one plus tan square A divided by one plus cot square A is equal to one minus tan A का whole square divided by one minus cot A का whole square is equal to लिखा है टेन स्क्वायर ए।
ठीक, तो पहले इसको इसको प्रूफ कर देते हैं, फिर इसको इसको प्रूफ कर देंगे। ठीक, तो सबसे पहले क्या लिखते हैं, one plus tan square A left hand side, one plus tan square A divided by one plus cot square A. One plus tan square A क्या बनता है, सेक स्क्वायर ए, और one plus cot square A बनता है cosec square A. Sec square A को क्या लिख सकते हैं, one upon cos square A, और कॉसेक स्क्वायर ए को क्या लिख सकते हैं, one upon sine square A. इसको आप लिख सकते हैं sine square A divided by cos square A, और ये किसके इक्वल इक्वल है, टेन स्क्वायर ए के। प्रूफ हो गया दिस इक्वल टू दिस। अब जरा इसको देख लेते हैं, इसमें क्या करेंगे, वन माइनस टेन ए का square divided by one minus cot A का स्क्वायर। ओपन कीजिए, one plus tan square A minus tan A divided by minus two tan A, A square plus B square minus two A B. इसी तरह ये one plus cot square A minus two cot A. ठीक, one plus tan square A क्या होता है, sec square A minus two tan A divided by ये हो जाएगा cosec square A minus two cot A. ठीक, अब हमें क्या करना है, टेन ए इसको साइन और कॉस में ब्रेक कर दीजिए, तो ये क्या हो जाएगा, one upon cos square A minus two sine A by cos A. ये क्या हो जाएगा, one upon sine square A minus two cos A by sine A. अगर ऐसा है फिर इसको क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे तो one minus two sine A cos A divided by cos square A whole divided by one minus two sine A cos A divided by sine square A. तो ये और ये कैंसिल, तो क्या आया, sine square A divided by cos square A, और ये वही है जो राइट हैंड साइड में प्रूफ करना है, टेन स्क्वायर ए। ये आपका प्रूफ हो गया। ठीक।
तो चीज़ें तभी तक आसान हैं जब तक कि आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हैं। हमारी जो ट्रिग्नोमेट्री की यूनिट है, यूनिट नंबर एट, वो आपकी ख़त्म हो चुकी है। अब आप इसकी प्रैक्टिस कीजिएगा, ठीक है। और अगर इसमें कोई डाउट हो तो पूछिएगा। जहाँ तक है कि डाउट नहीं आएगा, केवल और केवल पूरी ट्रिग्नोमेट्री इन्हीं छह ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो पर काम करती है, बस। अगर इनका कॉन्सेप्ट क्लियर है कि साइन क्या होता है, कॉस क्या होता है, टेन क्या होता है, तो फिर बाकी सारी चीज़ें आपकी आसान हो जाएंगी। तो ट्रिग्नोमेट्रिक पोर्शन ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग क्या पढ़ेंगे, हाइट एंड डिस्टेंस, जो कि ट्रिग्नोमेट्री का क्या है, एप्लीकेशंस, ठीक है, उसका अनुप्रयोग, ठीक। तो तब तक के लिए खूब अच्छे से पढ़ाई कीजिए, मेहनत कीजिए और अच्छे से अभ्यास करते रहिए। धन्यवाद।